नमस्ते, वेलकम, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके प्यारे चैनल लक्ष्य विजय में। और आज 15 मई की तिथि है, 15 मई का डेट है। 15 मई के जो महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं उनकी चर्चा हम लोग करते हैं। तो 15 मई 1907 को भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान जो क्रांतिकारी आंदोलन चला, उस क्रांतिकारी आंदोलन के एक महान क्रांतिकारी सुखदेव थापर, ये नाम आपको याद होगा, आप जानते होंगे, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु, ये वो तीन तिकड़ी थी जिसने लाला लाजपत राय के ऊपर चलने वाले लाठी का विरोध किया था। लाला लाजपत राय के लाठी चलने की वजह से होने वाले घायल और मृत्यु का बदला भी लिया था। तो ये वही सुखदेव थापर साहब हैं। तो 1907 15 मई को प्रसिद्ध क्रांतिकारी सुखदेव थापर जी का जन्म पंजाब प्रांत के लुधियाना जिले में हुआ था। जैसा मैंने भी आपसे कहा, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष और भारतीय क्रांतिकारियों में जो एक बड़े नाम हम लोग गिनते हैं उनमें से एक, चाहे वो भगत सिंह का नाम हो, चाहे चंद्रशेखर आजाद का नाम हो, चाहे वो आपके भगवती चरण वोहरा हो, चाहे वो आपके आ, आ, राम मनोहर सॉरी अशफाक उल्ला खां हो, चाहे वो राम प्रसाद बिस्मिल हो, इस प्रकार के जो भी बड़े नाम हम लोग ले सकते हैं। तो सुखदेव थापर साहब उस जमाने के बड़े महत्वपूर्ण क्रांतिकारियों में से एक थे। जैसा मैंने अभी आपसे चर्चा किया लाला लाजपत राय जी के बारे में, तो 1928 में एक आयोग आया था जो कि अंग्रेजों के द्वारा भेजा गया था, जिसे साइमन कमीशन के नाम पर जाना जाता है। भारत के प्रत्येक कोने में साइमन कमीशन का विरोध किया गया, तो पंजाब प्रांत में भी साइमन कमीशन का विरोध किया गया। इस विरोध का नेतृत्व वयोवृद्ध नेता लाला लाजपत राय कर रहे थे, जिन्हें पंजाब केसरी के नाम पर जाना जाता है। साइमन वापस जाओ, साइमन गो बैक के नारे लगाए जा रहे थे, जिनमें सुखदेव थापर, भगत सिंह और इनके बहुत सारे साथी जयदेव कपूर, जय गोपाल, फनीश्वर वेणु, बहुत सारे लोग थे। इन सब लोगों ने लाला जी के साथ मिलकर विरोध प्रदर्शन किया। इसी विरोध प्रदर्शन में पुलिस अधिकारी, जिसे हम लोग सांडर्स के नाम पर जानते हैं, उसके द्वारा लाठी चलाने का आदेश दे दिया गया। भारतीयों पर, प्रदर्शनकारियों पर लाठियां भाजी गईं। लाला लाजपत राय इस लाठी चार्ज में बुरी तरह से घायल हो जाते हैं और घायल लाला लाजपत राय साहब की मृत्यु हो जाती है। लाला लाजपत राय की मृत्यु ने देश के नौजवानों के अंदर के गुस्से को ज्वालामुखी की तरह से एक तरीके से विस्फोट करा दिया और अब ये तय किया गया कि हम लोग बदला लेंगे, अंग्रेजी सरकार के इस कुकर्मों की उसे सजा दिया जाएगा। परिणाम स्वरूप हम लोग जानते हैं कि दिसंबर महीने के 1928 साल के दिसंबर महीने में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु तीनों ने मिल करके सैंडर्स को गोली मार दिया। और इसके बाद इन लोगों ने अपने अन्य क्रांतिकारी घटनाओं को आगे बढ़ाने का फैसला किया, लेकिन जल्दी ही ये सभी लोग पकड़े जाते हैं और इन सभी लोगों को सैंडर्स हत्याकांड के लिए फांसी की सजा सुना दी जाती है। 23 मार्च 1931 को इन सभी महान क्रांतिकारियों ने फांसी के फंदे को बड़े ही प्यार से, बड़े ही सम्मान के साथ चूमा और अपने गले में पहना और गले में पहनने से पहले इनकलाब जिंदाबाद, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है ज़ोर कितना बाजुए कातिल में, ऐसे गीत भी गाए थे। तो ऐसे महान क्रांतिकारी का देश के प्रति बलिदान उनको और महान बना देता है, उनको और आगे बढ़ा देता है। पंद्रह मई की एक अन्य घटना की ओर चलते हैं तो गणेश वासुदेव मावलंकर। उन्नीस सौ बावन को गणेश वासुदेव मावलंकर, जो कि भारत यानी आज़ाद भारत की पहली लोकसभा के अध्यक्ष बने, यानी लोकसभा के स्पीकर जिन्हें कहा जाता है। याद होगा अभी हम लोग ने तेरह मई को बात किया था कि संसद का पहला सत्र हुआ था और हम लोग ने उस वीडियो में चर्चा किया था कि सत्रह अप्रैल को लोकसभा का गठन किया गया था। तो जब पहली लोकसभा का गठन किया गया तो गणेश मावलंकर जी को, जिन्हें हम लोग शॉर्ट फॉर्म में जी जीवी मावलंकर के तौर पर याद करते हैं, तो लोकसभा अध्यक्ष के तौर पर तत्कालीन प्रधानमंत्री यानी देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा अध्यक्ष के रूप में इनके नाम का प्रस्ताव किया गया और उस प्रस्ताव को स्वीकार भी कर लिया गया। इस नाम के प्रस्तावित होने का एक कारण ये भी है कि उन्नीस सौ उनचास की अगर बात करें और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास की बात करें तो मावलंकर साहब को तब उन छब्बीस जन दिसंबर, सॉरी, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में अस्थायी संसद के अध्यक्ष के तौर पर चुना गया था। चूँकि वो इस ज़िम्मेदारी को निभा चुके थे, इस वजह से ये मानते हुए कि वो एक जानकार और चूँकि इस कार्य के लिए वो अनुभवी थे, इसलिए उनके नाम को आगे बढ़ाया गया। मावलंकर साहब का जन्म उन्नीस अठारह सौ अट्ठासी में गुजरात के बड़ौदा में हुआ था और उनका अपना जो जीवन का एक बड़ा दौर रहा, आज़ादी से पहले एक स्वतंत्रता सेनानी के तौर पर रहा, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में उनका बड़ा महत्वपूर्ण योगदान रहा और उन्हीं महत्वपूर्ण योगदान का परिणाम रहा कि वह अस्थायी संसद के भी अध्यक्ष रहे और आगे चलकर जब पहली संसद का गठन किया गया तो उसके भी अध्यक्ष रहे।
मावलंकर की कार्यप्रणाली ने संसद के अन्य संस्थाओं को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया और उन्हें लोकसभा के जनक के रूप में भी जाना जाता है। लोकसभा के जनक के रूप में भी उन्हें सम्मानित किया जाता है। एक तथ्य और जान लीजिए कि गणेश वासुदेव मावलंकर ये पहले लोकसभा अध्यक्ष भी थे जिनके खिलाफ अविश्वास का प्रस्ताव भी लाया गया था, यानी जिनके खिलाफ संकल्प भी पारित किया गया था। वो एक अलग विषय है कि उस संकल्प का लोकसभा के पटल पर रखने से पहले इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। इस प्रकार की वीडियो जैसा कि मैं आपसे रोज बताता हूँ, इस प्रकार की वीडियो जिसमें मैं आप लोगों को कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ देता हूँ, तो उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए 15 मई की महत्वपूर्ण घटनाओं की चर्चा मैंने की। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगता होगा, आपको पसंद आता होगा, आपके ज्ञान में, आपके नॉलेज में कुछ बढ़ाने का यानी कुछ कुछ अंश आगे ले जाने का जरूर सहयोग करता होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, पसंद आता है, तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल लक्ष्य विजय को सब्सक्राइब करना कतई न भूलें। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे द्वारा दिए गए वीडियोस, लाइव क्लासेस का नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलता रहे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Have a good day.